है ये, लेकिन फिर भी हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी पे यहाँ पे कई सारे फीचर्स लाने वाले हैं। एक यहाँ पे मैंने आर्टिकल पढ़ा था जो कि आई थिंक न्यूज़ चैनल का नाम नहीं मुझे पता है, उसमें लिखा हुआ था कि एआई आने वाले चंद सालों के अंदर, चंद सालों का मतलब दो चार पांच साल के अंदर, एआई आने वाले चंद सालों के अंदर 5G टेक्नोलॉजी से इतनी तेजी से रफ्तार पकड़ने वाला है कि यहां पे जितने भी सारे इंटरनेट यूजर हैं, जितने भी, अमूमन हम तो यूज कर रहे हैं, हम तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को समझ रहे हैं कि ये हमारा फ्यूचर है, एक रोबोटिक टेक्नोलॉजी है, लेकिन एक्चुअली में यहाँ के जो एक्सटर्नल लोग हैं, इंटरनल छोड़ दो, जो ऑन पेसिव से बाहर लोग हैं, ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को समझ रहे हैं, क्योंकि यूएसए, कनाडा जैसे देशों में जो डेवलप्ड कंट्री हैं, वहां पे एआई की अभी पढ़ाई चालू हो चुकी है, वहां पे एक सब्जेक्ट रख दिया गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी। तो जिस चीज की आज हम कल्पना कर रहे हैं कि भाई ये इमेजिन कर रहे हैं, तो वो चीज कहीं ना कहीं जो डेवलप्ड कंट्री है, सपोज करें कि हम जापान की बात करते हैं जहां पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, हम दुबई की बात करते हैं, आज दुबई के अंदर ऑन पेसिव कितनी रफ्तार से आगे बढ़ रही है। आज, आज देखा जाए यूएई के अंदर या फिर गल्फ के अंदर जितना भी खाड़ी देश हमारे हैं, उसके उनमें कहीं ना कहीं ऑन पेसिव ने कितनी अच्छी अपनी पैठ बनाई है। ये समझने वाली बात है कि एआई हमारे लिए कितना बड़ा एक वरदान बन के आने वाला है। जहां पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात होती है तो हम कहीं ना कहीं चैट जीपीटी को नहीं भूल सकते हैं। यकीनन अगर सोरा एआई की हम बात करें तो अभी एक ओपन एआई ने एक रील वायरल की है, ठीक है, वो बहुत वायरल हो रही है, थोड़ा समझने वाली बात है। तो वो रील में क्या है कि ओपन एआई यानी कि सोरा ओपन एआई का प्रोडक्ट है, ठीक है, सोरा एक एडवांस एआई टेक्नोलॉजी है, सोरा उनका एक प्रोडक्ट का नाम है। एक चैट जीपीटी एक, एक वर्जन है, सपोज करें कि आज आप जो वर्जन यूज कर रहे हो ये वन है जो ओ कनेक्ट का, एंड 2.0 वर्जन जो है ना वो हमारा ओ कनेक्ट का आने वाला है। तो chat GPT is the first version open AI का जो कि चैट जीपीटी है, एंड सोरा सेकेंड वर्जन जो कि सोरा ने एक, एक रील अभी सोरा की एक वायरल हुई है जो कि उसमें बताया गया है कि वो ऑटो जनरेट किस तरीके से करते हैं ह्यूमंस को, कि आने वाले समय के बाद में क्या होने वाला है, आने वाले 100 साल के बाद में क्या होने वाला है। तो एक्सपेक्टेशन बियॉन्ड द एक्सपेक्टेशन, ये चीजें जो हम एक सोच रहे हैं कि आज एआई पूरी दुनिया को लीड करने वाला है, जो कि बिल्कुल सही है। जहां पे हम एआई को डायरेक्शन दे सकते हैं कि हमें ये काम करने में आसानी हो। और एआई की खास बात क्या है? एआई की खास बात यह है कि अपने आप को खुद डेवलप करती है, अपने आप को खुद अपग्रेड करती है। आप चैट जीपीटी पे जाएं और, अ, बोलें जाकर के कि यहां पे आप, अ, सबसे दुनिया का सबसे बड़ा इंसान आप जनरेट करके दीजिए, नो डाउट वो जनरेट करके देंगे।
एक प्रोडक्ट है एक्निएटर, आई थिंक आपने नाम सुना होगा। तो एक्निएटर क्या होता है, वो लोगों को ढूंढता है। वो पूछेगा कि आप किसको ढूंढ रहे हो, तो आपको बताना नहीं, आपको माइंड में रखना है। एक्निएटर आप सर्च करना जाकर के, ओके, एक्निएटर पे आप सर्च करना जाकर के, आपके माइंड में एक पिक है कि भाई मुझे इस सेलिब्रिटी को, या फिर कोई छोटा मोटा ही सेलिब्रिटी क्यों ना हो, सपोज कि कोई यूट्यूबर ही क्यों ना हो, उसको आप ढूंढो। आप ऐश मुफारे सर को भी ढूंढ सकते हो उस पर, ठीक है। तो आपने अकिनेटर पे सर्च किया कि भाई वहां पे सवाल पूछेगा आपसे कि आप इसको, आपका जो आप जिसको ढूंढ रहे हो आपका वो यूट्यूबर है, बोलोगे नहीं भाई वो यूट्यूबर नहीं है, वो एक्टर है, नहीं है, वो बिजनेसमैन है, यस ओके, पॉलिटिशियन है। तो इस तरीके से वो आपके इमेजिनेशन को एक तस्वीर, तस्वीर में बदल देता है। The power of AI, artificial intelligence आपके अंदर क्या चल रहा है वो सब जानता है। हम आने वाले समय के अंदर हम कौन से जीवन में क्या एक्टिविटी करने वाले हैं, आज जो हम डायरेक्शन एआई को देते हैं वो हमें देगा कि हम इतना कैलोरीज आज बर्न कर चुके हैं, हमें ये जंक फूड नहीं खाना चाहिए, हम कितना ज्यादा दौड़ना चाहिए, हमारे अंदर कौन सी बीमारी पनप रही है, ये सब सिर्फ किस तरीके से, सिर्फ एआई के जरिए उन सब चीजों को। आज जापानीज लोग क्यों इतना ज्यादा एडवांस हो गए पता है आपने? आज जापानीज लोगों की उम्र को आप देखिए, जापानीज लोग 90 के हो जाते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ 90 के जो होते हैं ना वो बेड पे लग जाते हैं, अभी तक तो लगने की उम्मीद ही नहीं है, मतलब अभी तो 60 के अंदर ही काम हो जाता है। खैर ऐसा बोला नहीं चाहिए मुझे, लेकिन एक्चुअली फैक्ट है। आप जापानीज लोगों को देखिए, वो लोग किस तरीके से टेक्नोलॉजी के जरिए अपने आप को किस तरीके से जवान दिखाते हैं। उनके, अ, जो, जो चीजें हैं ना, उनको पता है कि टेक्नोलॉजी को यूज करके हम किस तरह से स्वस्थ रह सकते हैं। ये हर एक फील्ड में काम आने वाला है, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ onpasive में ही काम आने वाला है। onpasive तो एक जरिया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का, एआई एक टेक्नोलॉजी है, onpasive अलग है। onpasive तो उस पर वर्क कर रहा है, ना कि सिर्फ onpasive टेक्नोलॉजी को, एआई टेक्नोलॉजी को ला रहा। ये onpasive AI technology को अपने प्रोडक्ट के जरिए बढ़ावा दे रहा है। जैसे open AI product, open AI के जो प्रोडक्ट्स हैं, चाहे सोरा हो, चाहे चैट जीपीटी हो, चाहे अदर प्लेटफॉर्म हो, चाहे अकिनेटर हो, तो जब ये बढ़ावा देंगे, और यकीनन मैंने जितने भी एआई के प्रोडक्ट अभी तक मार्केट में देखे हैं जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जिनका 90% या 60% तक यूज हुआ है, वो अभी तक वायरल ही हुए हैं। और अभी तक इस ओ कनेक्ट में, इस ओ कनेक्ट में एआई, आप सपोज करें कि यहां पे एक एआई फीचर आता है ओ कनेक्ट में, एआई का ऑटो जनरेटेड बैकग्राउंड इमेजिन करो यहाँ पे। ऑटो जनरेटेड बैकग्राउंड की मैं वहाँ पे लिखता हूँ, टाइप करता हूँ कि एक ऐसी पिक्चर बनाओ जिसके पीछे एक हेलीकॉप्टर हो, तो देन वो तुरंत बना के दे देगा। ये एआई का टेक, ये टेक्नोलॉजी का पूरा दौर चल रहा है और ये एक्चुअल में हो सकता है कि ये फीचर आए भी। या फिर एआई म्यूजिक, जैसे सपोज करें कि यहाँ पे म्यूजिक है, बहुत सारी चीजें म्यूजिक हम जो ऐड की हुई हैं, और यहाँ पे फीचर आता है कि हम कोई भी म्यूजिक को ऐड कर सकते हैं या फिर खुद अपना ही म्यूजिक बना सकते हैं। एआई, ऐसी एआई वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आप कुछ ऐसे वर्ड लिखो, अपने नाम से भी आप गाना बना सकते हो, मैंने बनाया हुआ है। तो ये सब टेक्नोलॉजी का पार्ट है, जहाँ पे टेक्नोलॉजी या एआई इन्वॉल्व हो गया तो एआई क्या करता है, वो चीजों को जनरेट करता है, ना कि ढूंढता है। अभी गूगल क्या है, गूगल सर्च इंजन है। हम क्या करते हैं, गूगल पे कोई सर्च करते हैं, देन वो आर्टिकल अगर मौजूद है, ये कोई एआई का यहाँ पे यूज हुआ ही नहीं। अगर आर्टिकल मौजूद है तो जाकर के सर्च में आएगा, अगर नहीं मौजूद है तो सर्च में नहीं आएगा। लेकिन एआई क्या करता है, जो चैट जीपीटी, जो सोरा जैसी वेबसाइट्स हैं, वो जनरेट करता है सिस्टम को, वो जनरेट करता है। अभी आ, मैं चाहूँ तो अगर ये फीचर्स, ये क्या हो रहा है, हेलो, कौन है भाई, हेलो, मेरी आवाज आ रही है सफीर भाई?
जी सर आ रही आ रही आ रही है सर।
ओके ओके ओके। तो एक्चुअल में ओके ओके तो एक्चुअल में क्या होता है कि एआई जो है ना, वो एआई जो एक्चुअल में है वो जनरेट करता है, चाहे पिक्चर्स हो, चाहे इमेजेस हो, चाहे कोई भी चीज हो, वो सिचुएशन को देखता है। और आज यहाँ पे जो हमारा न्यू ओ कनेक्ट आने वाला है उसमें एआई फीचर्स होंगे। तो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे किसी भी चीज को लेकर के किसी भी फाउंडिंग मेंबर्स को या ऑन पेसियंस को ये बोलने की जरूरत है ही नहीं इसमें कि यहाँ पे किस तरीके से उसको मार्केट में प्रेजेंट किया जाना है। ऑटोमेटिक, यहाँ पे ऑटोमेटिक वो चीजें वायरल होने वाली हैं। बिकॉज क्योंकि अगर देखा जाए तो आज की डेट में, जो आज जो भी डेट चल रही है, आज की तारीख, अभी तक किसी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टूल में एआई का यूज नहीं किया गया है। Am I right or wrong?
तो जब आप मार्केट में, ये लिखित बात है जो बिजनेसमैन बड़े बड़े हैं उन्होंने लिखी हुई है, आप एक बुक पढ़ें द बिजनेस माइंड, उसमें लिखी हुई है, और बहुत बड़े बिजनेसमैन की उनकी उनकी बुक है ये, कि जब आप मार्केट में लोगों से, जो बहुत सारे कंपटीटर आपके हैं, बहुत सारे कॉम्पिटिटर, इतने कॉम्पिटिटर हैं कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, आप लोगों से बेहतर प्रोडक्ट आप अगर चीप रेट में यानी कि सस्ते में आप बेचते हो तो डेफिनेटली आपका प्रोडक्ट बिकता ही बिकता है, वो एक ब्रांड बनता है, भले ही वो न्यू क्यों ना हो। तो हमें इसकी तो कोई चीजें नहीं है। हमारा प्रोडक्ट onpssive का जो ओ कनेक्ट है उसका बिल्कुल सस्ता है, and then user friendly, AI का यूज है, फीचर्स ज्यादा है, तो देन गोन वायरल, चीजें क्या होंगी, वायरल हो जाएंगी। अभी एक एआई सॉफ्टवेयर है, आ, उसका नाम मुझे याद नहीं, अडोब शायद, आई थिंक अडोब नाम है उसका, जो कि वो एक्चुअल में एआई के वीडियोस को जनरेट करता है। सपोज करें कि, और विद वॉइस, विद वॉइस यहां तक एआई पहुंच चुका है। अब विद वॉइस, साथ में वॉइस होगी, एंड देन मैं बैठा हुआ हूं, सपोज करें कि मैं बैठा हुआ हूं, ठीक है, एंड मैं बैठा हुआ हूं, एंड आप जानते भी हैं कि मुझे किस पे स्पीच देनी है, वहां पे मैंने चीजें डाल दी कि ओके ये चीजें मुझे देनी है, आपको स्पीच देनी है, ठीक है, ओके डाल के मैंने सेव कर दिया। देन जब भी इस वेबिनार को मैं क्लिक करूंगा तो वो चीजें सामने आ जाएंगी, ओके, कि अब लगेगा कि ये तो मोहम्मद कैफी बोल रहा है, लेकिन एक्चुअल में वो एक अवतार होगा, और सेम वॉइस के साथ में, सेम फ्लो के साथ में, सेम मोटिवेशन के साथ में वो ऑटो जनरेट करेगा, रीजनरेट करेगा। सबसे पहले उसको एक क्लिप देनी पड़ती है कि भाई आप ये क्लिप लो एंड देन दो मिनट की, देन इस फ्लो के साथ में आपको बोलना है, और वो मिक्स करके बोलेगा। सपोज करना है कि कोई English mix and Hindi mix and Urdu and plus Sanskrit, वो मिक्स करके बोल रहा है, तो देन वो भी मिक्स करके बोलेगा, तो लगेगा ही नहीं कि सामने वाला बंदा रियल है या फेक है। इस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो ये एक एक्चुअल चीज है जहां पे एआई का पूरी तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है और लोग उसको यूज कर रहे हैं। जितनी भी अमूमन वेबसाइट्स आज एआई पे आधारित हैं, भले ही वहां पे 40% यूज किया गया हो, आज लोग उसको यूज कर रहे हैं, वो लाखों डॉलर मंथली कमा रही हैं। छोटी से छोटी वेबसाइट एआई की, अडोब जैसी website millions of dollar per day generate कर रही है, millions of dollar. Open AI कितनी बड़ी वेबसाइट बन चुकी है।
तो ये सब चीजें एक्चुअल में हमारे लिए बहुत बड़ी चीजें हैं। हम शायद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी को जिस लेवल पे आज यहाँ पे देख रहे हैं कि आज हमने ओ कनेक्ट को यहाँ पे इस लेवल पे देखा है कि यहाँ पे ठीक है कोई बात नहीं है, अ, मीटिंग चालू की, देन यहाँ पे प्रेजेंट करना स्टार्ट कर दिया, लेकिन बहुत सारी चीजें हैं अपग्रेड होकर के ओ कनेक्ट हमारे सामने आने वाला है। लोगों के लिए ये जरूरी नहीं मजबूरी बनने वाला है और ये हो के रहेगा। मिस्टर सीईओ ऐसे ही नहीं बोल देंगे आकर के it's a hundred percent done deal, ये है एक्चुअल में, और ये बिल्कुल काम भी इस पे हो रहा है। और जब यहाँ पे जब काम हो रहा है एक्चुअल में, तो हमें ये सोचना चाहिए कि ये जब पूरी तरह से जब इसमें एआई फीचर्स आएंगे तब ओ कनेक्ट किस तरीके से दिखने वाला है, तब ओ कनेक्ट किस तरीके से यहाँ पे होने वाला है। बात सिर्फ ओ कनेक्ट की नहीं है, बात यहाँ पे सारी ऑनपैसिव की है, जितने भी सारे प्रोडक्ट्स आने वाले हैं, जितने भी सारे प्रोडक्ट्स, सब में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज होगा। अभी बीएन स्पोर्ट्स पे जब पिछली साल एड चली थी हमारी 2006 में, फिर फीफा है, तो उसमें क्या था कि वहां पे लिखा गया था जब एड चल रही थी कि OnPassive the future of internet, OnPassive the future of internet means कि एक्चुअल में ये है और ये इंटरनेट का फ्यूचर है।